तो इस तरीके से दोस्तों हम इस वाक्य की पैसिव वॉइस बना देंगे, ठीक है ना। हु की तरह इस वाई वाट, वाट को भी हम वाई, वाई से जोड़ देंगे, why what were you made happy, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा डी। डी में क्या कह रहा है ये, correct any one of the following sentence. किसी एक को आपको करेक्ट करना है, दो इनकरेक्ट सेंटेंस आएंगे एग्जाम में और हमें उनमें से क्या है किसी एक को सही करना है। जो भी आपको अच्छा लगे वो आपको करेक्ट करना है, ठीक है ना दोस्तों। तो पहला सेंटेंस क्या है, पहला सेंटेंस है हमारा he could not secure passing marks. अब देखिए इसमें क्या कमी है, देखिए पासिंग मार्क्स सिक्योर नहीं किए जाते, ठीक है ना। He could not secure passing marks, passing marks को सिक्योर नहीं किया जाता, अचीव किया जाता है या गेट गेट किया जाता है। तो सिक्योर के स्थान पर या तो गेट लगाइए या अचीव लगाइए कि वह पासिंग मार्क्स प्राप्त नहीं कर सका, ठीक है ना। तो यहाँ पे सिक्योर नहीं आएगा, सिक्योर में प्रॉब्लम है, सिक्योर की जगह आप अचीव लगाइए या गेट लगाइए। दूसरा है if I will come I shall teach him. तो ये कंडीशनल सेंटेंस है दोस्तों, और कंडीशनल सेंटेंस में भी ये फ्यूचर की कंडीशन है, और फ्यूचर की कंडीशन में क्या होता है, जो इफ क्लाउज होती है वो कभी भी फ्यूचर में नहीं बनती है। इफ क्लाउज जो बनती है प्रेजेंट में बनती है। तो इस सेंटेंस में ये कमी है कि यहाँ से विल को हटाएंगे और कम में एस लगाएंगे, तो ये प्रेजेंट का इफ, इफ क्लाउज जो होगी वो प्रेजेंट में बनेगी और विल को यहाँ से हटाएंगे और कम में एस लगाएंगे। तो ये हो जाएगा सही सेंटेंस कि if he comes comma I shall teach him. तो इस तरीके से आप दोनों में से कोई सा एक ठीक कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा ई में। ई में क्या करना है दोस्तों, देखिए ई है use any one of the following pair of words in your own sentence to make the difference in their meaning clear. तो यहाँ पे जो बूझ रहा है ये, यहाँ पे ये होमोफोन्स है। क्या है दोस्तों, होमोफोन्स। यहाँ पे किसी एक जो जोड़ा है ये पेन पेन अडेप्ट अडेप्ट, किसी एक जोड़े को आपको अपने सेंटेंस में यूज करना है और उसका अर्थ क्लियर करना है। एग्जाम में दो जोड़े आएंगे, दो पेयर आएंगे, कोई से एक पेयर पे आप दो सेंटेंस बना देना और दोनों का अर्थ क्लियर कर देना। अभी हम दोनों पेयर का सेंटेंस में यूज करेंगे, ठीक है ना। इसको बोलते हैं होमोफोन्स। तो इनको हमें अपने सेंटेंस में यूज करना होता है इनका अर्थ क्लियर करने के लिए, ठीक है दोस्तों। चलिए देखते हैं, जैसे कि आप ई का फर्स्ट क्या है, पेन, इसका एक सेंटेंस बना देंगे, दूसरा भी पेन ही है। बोलने में होमोफोन्स होते हैं जो बोलने में एक जैसे हों बट उनके अर्थ अलग अलग हों। फिर दूसरे में क्या है, अडेप्ट, ये अडेप्ट है और ये भी अडेप्ट है, बट सबके अर्थ क्या है, मीनिंग क्या है, अलग है। ये पेन, ये पेन होता है दर्द, सबको पता है, ठीक है ना। एंड ये पेन जो होता है ये कांच का टुकड़ा होता है, कांच का टुकड़ा। अडेप्ट ये होता है ढालना, ये ढालना होता है दोस्तों इसका अर्थ। एंड अडेप्ट ये होता है कुशल, कुशल या निपुण, कुछ भी कह सकते हैं। अगर आपको इनके मीनिंग याद है तो फिर आप इजीली क्या है इनका सेंटेंस में यूज कर सकते हैं और इनका अर्थ क्लियर कर सकते हैं। तो जैसे पेन, दर्द का कर लीजिए कि कुछ भी, I am suffering, कुछ भी समथिंग, कुछ भी बना सकते हैं आप। I am suffering from knee pain, कुछ भी समथिंग, ठीक है ना। मैं घुटनों के दर्द से पीड़ित हो रहा हूँ, ठीक है ना। अब ये पेन कांच का टुकड़ा, आई ब्रॉक, मैंने तोड़ दिया, पेन ऑफ ग्लास या ए पेन ऑफ ग्लास, मैंने कांच का एक टुकड़ा तोड़ दिया। इस तरीके से आप इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है अडेप्ट। अडेप्ट में ढालना होता है, तो इस पर कुछ बना सकते हैं कि वी शुड, बस अर्थ क्लियर होना चाहिए ढालने का कोई सेंटेंस आप बना सकते हैं सामाजिक। वी शुड अडेप्ट, हमें ढाल लेना चाहिए, our selves, we should adapt our self, हमें स्वयं को ढाल लेना चाहिए, अकॉर्डिंग टू आवर एटमॉस्फेयर, लगा दो एटमॉस्फेयर, अपने वातावरण के अकॉर्डिंग हम अपने आप को ढाल लेना चाहिए। कैसा भी सेंटेंस आप बना सकते हैं, बस अर्थ के लिए होना चाहिए। अब इसे अडेप्ट में बना देते हैं, ये अडेप्ट का मतलब कुशल या निपुण होता है, तो इसमें आप कुछ बना सकते हैं। I am adapt, मैं कुशल हूँ। कोई भी सब्जेक्ट ले सकते हैं आप, इन इंग्लिश, इन इंग्लिश ले लो, मैं इंग्लिश में कुशल हूँ, ठीक है ना। इतना छोटा सा आप सेंटेंस बना सकते हैं। I am adept in English, मैं इंग्लिश में कुशल हूँ, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से होम पॉन से जो एग्जाम में दो पेयर आएंगे, दो जोड़े आएंगे, कोई से एक पेयर का आपको अर्थ क्लियर करना होगा अपने सेंटेंस में यूज करके पेयर को, इस तरीके से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों हमारी ये स्टोरी है, ठीक है ना, बहुत आसान स्टोरी है, जल्दी से बना लेते हैं। चलिए आंसर नंबर सिक्स, पांच नंबर की स्टोरी है दोस्तों, चलिए बनाते हैं। पहला सेंटेंस क्या कह रहा है, भारतवर्ष एक महान देश है। देखिए कितना आसान है। तो India is a great country, इसका अतीत बहुत ही शानदार रहा है। इट्स अतीत का मतलब पास्ट, यानी कि बीता हुआ समय। Its past has been, present perfect पे बनेगा ये सेंटेंस, बी मीन होना या रहना, रहा है। Its past has been very शानदार किया आप ग्रांड लगा सकते हैं, वेरी ग्रांड या वेरी गुड, कुछ भी समथिंग, बहुत ही शानदार रहा है, ठीक है ना। या ग्लोरियस लगा सकते हैं आप। विदेशी आक्रमणकारियों ने इस देश को लूटने का प्रयास किया, ये पाँच मिनट का वाक्य है और सब्जेक्ट हमारा विदेशी आक्रमणकारी, तो फॉरेन, फॉरेन अटैकर्स लगा दीजिए आक्रमणकारी की, फॉरेन अटैकर्स। प्रयास किया पाँच मिनट का वाक्य है, ट्राइड, दूसरी वर्ब को टू से जोड़ेंगे, टू रॉब, रॉब मीन्स लूटना होता है, टू रॉब क्या लूटने का प्रयास किया है, इस देश को, दिस कंट्री, ठीक है दोस्तों। तो foreign attackers tried to rob this country. Next sentence है, इसकी संस्कृति तथा इसके ज्ञान विज्ञान को मिटाने का प्रयास किया गया। किसका, किसने प्रयास किया, विदेशी आक्रमणकारियों ने। तो फिर से हम प्रोनाउन वही लगा देंगे कि दे ट्राइड, उन्होंने प्रयास किया, टू मिटाने का यानी बर्बाद करने का, तो रुइन लगा सकते हैं आप या डिस्ट्रॉय लगा सकते हैं। दे ट्राइड टू रुइन, उन्होंने प्रयास किया मिटाने का, किसको मिटाने का, इसकी संस्कृति था इसके ज्ञान विज्ञान को। इट्स, इट्स ये चल रहा है पैसिफिक इंडिया के लिए आ रहा है। Its culture and, its culture and its ज्ञान, ज्ञान विज्ञान, ज्ञान विज्ञान के लिए आप कह सकते हैं इट्स साइंस, इट्स साइंस, ठीक है। नेक्स्ट है, परंतु देश प्रेमियों के बलिदान और बहादुरी के कारण वे सफल नहीं हुए। But they could not succeed, लेकिन वे सफल नहीं हो सके, या कुड नॉट की जगह आप डिड नॉट भी लगा सकते हैं, पाँच मिनट का वाक्य बना सकते हैं, ठीक है ना। वे सफल नहीं हुए, वे सफल नहीं हुए, क्या में सफल नहीं हुए, दे-, किसके कारण, देश प्रेमियों के बलिदान और बहादुरी के कारण। ड्यू टू, ड्यू टू किसके कारण, ड्यू टू देश प्रेमियों के बलिदान और बहादुरी के कारण। ड्यू टू सैक्रिफाइस, बलिदान सैक्रिफाइस होते हैं, sacrifices and bravery, and bravery, due to sacrifices and bravery, यानी कि बलिदान और बहादुरी के कारण। किसकी बलिदान और किसके बहादुरी? देश प्रेमी। देश प्रेमी को बोलते हैं पैट्रियोट, पैट्रियोट्स, ठीक है ना। तो सेंटेंस इस तरह से बन गया दोस्तों कि but they could not succeed, लेकिन वे सफल नहीं हो सके, due to sacrifices and bravery of patriots, ठीक है। नेक्स्ट है सेंटेंस, आज भी देश में किसी चीज की कमी नहीं है। आज भी देश में किसी चीज की कमी नहीं है, तो बहुत आसान सेंटेंस है। देयर के यूज से आप बना सकते हैं, there is no want, want means चाहना भी होता है, वांट मीन्स कमी भी होती है। There is no want of anything, of anything in the country, आज भी देश में किसी चीज की कमी नहीं है। यदि दिन दूनी रात चुगनी बढ़ती हुई जनसंख्या पर नियंत्रण हो जाए तो देश पुनः समृद्ध हो जाएगा। अब नियंत्रण कौन करेगा दोस्तों? हम। तो यहाँ पे प्रोनाउन हम का यूज करेंगे, वी का यूज करेंगे कि यदि हम दिन दूनी रात चुगनी, रात चौगुनी बढ़ती हुई जनसंख्या पर नियंत्रण कर लें तो देश पुनः समृद्ध हो जाएगा। कंडीशन में बदल देते हैं। तो if, if we control the increasing, दिन दुगनी रात चौगुनी का मतलब है बढ़ती हुई, द इंक्रीजिंग पॉपुलेशन, यदि हम बढ़ती हुई जनसंख्या को रोक लेते हैं, कंट्रोल कर लेते हैं, तो जनसंख्या पर नियंत्रण हो जाए। तो we can, we can control population. ये बढ़ती हुई जनसंख्या को हम कंट्रोल कर लेते हैं तो जनसंख्या पे खुद ही कंट्रोल हो जाएगा, ठीक है ना। सॉरी, यहाँ पे जो है ये है सेंटेंस कि देश पुनः समृद्ध हो जाएगा। तो the country, the country will be, the country will be prosperous. ठीक है दोस्तों, दोबारा समझ लेते हैं। देखिए लास्ट का सेंटेंस है, यदि दिन दूनी रात चौगुनी बढ़ती हुई जनसंख्या पर नियंत्रण हो जाए तो देश पुनः समृद्ध हो जाएगा। तो यानी कहने का मतलब यह है कि यदि हम बढ़ती हुई जनसंख्या पर को रोक लेते हैं, नियंत्रण कर लेते हैं, तो देश पुनः समृद्ध हो जाएगा। तो if we control the increasing population, यदि हम बढ़ती हुई जनसंख्या को रोक लेते हैं तो the country will be prosperous. Prosperous कहते हैं संपन्न, तो देश हो जाएगा संपन्न, फिर फ्यूचर की कंडीशन बन जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से ये आपकी स्टोरी थी। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। राइटिंग थोड़ी रफ है बट आप समझ सकते हैं सही से, ठीक है ना। नेक्स्ट है हमारा सेक्शन डी, ये लिटरेचर का है दोस्तों। यहाँ पे क्या है देखिए, answer the following question in about forty words. ये शॉर्ट क्वेश्चन है और दो शॉर्ट क्वेश्चन आएँगे, आपको चालीस चालीस शब्दों में इसका आंसर देना है। जैसा पहला क्वेश्चन है, हु वाज मुकेश, मुकेश कौन था, and what was his ambition, और इसकी एम्बिशन क्या थी। और दूसरा क्वेश्चन है, ये ना पसंद आए तो ये कर देना या ये करना है, how deep was the pool, कितना गहरा पूल था, what was there inside the water, और पानी के अंदर क्या था, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did Hamel से, हैमल ने क्या कहा about French language, French language के बारे में हैमल ने क्या कहा था। या दूसरा क्वेश्चन ये है, who was the rat trap seller, चूहेदानी बेचने वाला कौन था, how did he make them, कैसे वह उनको बनाता था, ठीक है। तो ये ऑप्शन में दे रखे हैं, दो, इन दोनों क्वेश्चन में से एक करना था, इन दोनों में से एक करना था। क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ बढ़ते हैं, answer any one of the following in about eighty words. ये लॉन्ग क्वेश्चन है, साठ अस्सी शब्दों में इसका आंसर देना है। यह है, why did Rajkumar Shukla invite Gandhi ji to Champaran, how did Gandhi ji solve the problem of farmers, कि क्यों राजकुमार शुक्ला ने गांधी जी को चंपारण में बुलाया था और कैसे गांधी जी ने जो वहाँ के किसान थे उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया, ठीक है ना। दूसरा क्वेश्चन है, how is Mukesh different from the other bangle makers of Firozabad, कैसे मुकेश जो था वो अलग था फिरोजाबाद के अन्य चूड़ी बनाने वालों से, बैंगल मेकर कहते चूड़ी बनाने वाले, ठीक है ना। तो इन दोनों लॉन्ग क्वेश्चन में से कोई सा एक लॉन्ग क्वेश्चन करना था। एग्जाम में ऐसी दो लॉन्ग क्वेश्चन आएँगे और कोई सा एक आपको करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ है, ये पोइट्री से read the following extract carefully and answer the question that follows. तो ये एक इस तरीके से पोएम की कुछ लाइन आएंगी और उसके नीचे क्वेश्चन आएंगे, उनके आपका आंसर देने होंगे। जैसा पहला क्वेश्चन है, who are far from gusty waves. Gusty कहते हैं झोंकेदार, हवा के झोंकेदार, और वेव्स मीन्स लहरें। तो कौन है गस्टी वेव्स, कौन है गस्टी वेव्स से दूर कौन है, सॉरी। तो इसका आंसर इसी में लिखा हुआ है, देखिए, far far from gusty waves the children faces. ये <clears throat> उन बच्चों के बारे में बताया जा रहा है जो स्लम में रहने वाले हैं, जो झोपड़पट्टी में रहने वाले बच्चे हैं, उनके बारे में ये बताया जा रहा है, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप यहाँ से भी लिख सकते हैं और अपनी तरफ से बना के भी लिख सकते हैं। How are the eyes of paper seeming boy, कैसी हैं आंखें पेपर सीमिंग बॉय, पेपर की तरह दिखने वाले लड़के की आंखें कैसी हैं। तो इसमें इसका आंसर भी देखिए, रैट आइज, उसकी आंखें कैसी हैं, चूहे की आंखों की तरह हैं। या अपनी तरफ से बना के लिख दीजिए या इसमें से लिख दीजिए। Like rootless weeds the hair torn round their parlour. Point out the figure of speech, इसमें अलंकार बताना, फिगर ऑफ स्पीच कहते हैं अलंकार को। तो अलंकार आपको बताना है used in the above lines. तो ऊपर की लाइनों में अलंकार कौन सा है, देखिए दोस्तों, यहाँ पे लाइक रूटलेस लाइक जो शो करता है वो सिमिली को शो करता है। किसको शो करता है, सिमिली को। तो इन लाइनों में जो अलंकार यूज हुआ है, फिगर ऑफ स्पीच यूज हुआ है, वो सिमिली यूज हुआ है, ठीक है ना। फिर क्वेश्चन नंबर 10 है हमारा, write the central idea of any one of the following poem. ये सेंट्रल आइडिया है, तीन सेंट्रल आइडिया एग्जाम में आएंगे, आपको तीन में से किसी एक को लिखना होगा। पहला सेंट्रल आइडिया है यहाँ पे माई मदर एट 66, दूसरा है कीपिंग क्वाइट एंड तीसरा है आंट जेनिफर्स टाइगर्स। तो आपको कोई से तीन सेंट्रल आइडिया में से एक सेंट्रल आइडिया करना है। अगर आपको सेंट्रल आइडिया भी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ पे आपको सेंट्रल आइडिया का लिंक भी मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 11, ये है answer the following question in about 40 words. Short question है, 40 शब्दों में आंसर देना है हमें। यह what did the astrologer tell about the death of the tiger king. क्या एस्ट्रोलॉजर कहते हैं ज्योतिषी, ज्योतिषी ने क्या कहा या क्या बताया अबाउट द डेथ, मृत्यु के बारे में, of the tiger king, tiger king की, टाइगर किंग की मृत्यु के बारे में ज्योतिषी ने क्या बताया था। ये टाइगर किंग वाला चैप्टर है, ठीक है ना। तो उसकी मृत्यु के बारे में क्या बताया था, या ये कर सकते हैं आप, what did Sam write, Sam ने क्या लिखा इन हिज लेटर, अपने पत्र में, टू चार्ली माने चार्ली को। तो सैम ने जो चार्ली को पत्र लिखा था उसमें उसने क्या लिखा था, ठीक है ना। द थर्ड लेवल जो चैप्टर है उससे ये क्वेश्चन लिया गया, बहुत आसान क्वेश्चन है। बी क्वेश्चन है who was Geoff Gree, Geoff Green कौन था, what did he offer to the student, उसने स्टूडेंट्स को क्या ऑफर किया था। ये अंटार्कटिका वाला चैप्टर है, ठीक है ना, वो उनको ट्रिप पे लेके गया था, तो ट्रिप वाली कहानी इसमें अंटार्कटिका की, तो ये भी आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट है हु वाज क्लेयर, क्लेयर कौन था, why was Jack worried about her, तो क्लेयर कौन थी और जैक उसके बारे में क्यों चिंतित था। देखिए क्लेयर जो थी वो जैक की ही पत्नी थी और चूंकि वो प्रेग्नेंट थी, ये भी चैप्टर अच्छा है, आपने पढ़ा होगा, ठीक है ना। इसका आंसर भी आप शॉर्ट में लिख सकते हैं।
फिर क्वेश्चन नंबर बारह लास्ट क्वेश्चन है ये, answer any one of the following question, निम्नलिखित क्वेश्चन में से एक का आंसर देना है हमें इन अबाउट अस्सी वर्ड, वही अस्सी शब्दों में हमें आंसर देना है। और पहला क्वेश्चन है कि who was doctor Sadao, doctor Sadao कौन थे, how did he meet Hana, कैसे वो हाना से मिले, एंड मैरिड टू हर, और कैसे उन्होंने उससे शादी की। तो डॉक्टर सदाओ का चैप्टर हमने कराया है पहले पिछली वीडियो में, उसमें आप देख सकते हैं डॉक्टर सदाओ कौन थे, हाना से वो कैसे मिले थे, ठीक है ना, और उन्होंने उससे शादी कैसे की थी। फिर दूसरा क्वेश्चन है व्हाट टाइप ऑफ गार्डन, किस प्रकार का गार्डन मिस्टर लैम्ब हैव, किस प्रकार का गार्डन मिस्टर लैम्ब रखते थे, why does he like it, और क्यों वह इसे पसंद करते हैं, ठीक है ना। तो ये दोनों लॉन्ग क्वेश्चन है, इस तरीके से दो लॉन्ग क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर बारह में आएंगे। और।